आज हम प्लेसन नाइन पढ़ेंगे पैस नंबर फॉर्टी फॉर्ट लेसन का नेम है प्लेसिस ओफ वर्षिप लेसन नाइन अब आप सोच चूंगे मैं में एक फीडर क्यों बना रहती है कों खों कौन किस किस जघर पे जाके वर्षिप करता है तो सबसे पहले है इसका नाम रमेश है यह हिंदू है और ए टेमपर में प्रेख करने जाते हैं यह जान है यह Christian है यह कहाँ पर जाते है चर्च में प्रेक करने जाते है यह है गुर्जीत यह सिख है यह कहाँ पर जाते है गुरु दवारा में प्रेक करने जाते है नेक्स्ट है यह सामी, इसका नाम है सामी, यह मुस्लिम है और यह कहाँ पर प्रेय करने रहते हैं मॉस्क्यू में यह आपको पूरा समझ में आगया है, इसलिए बारे मैं आज में डिटेल से पढ़ाऊंगे पैस नमबर 9, places of worship, I study in class second, students of different religions study in my class, I will introduce you to some of them यह बोल रहा है कोई student कि में class second में पढ़ता हूं और मेरी class में different different religions के बच्चे study करते हैं मतलब अलग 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 धर्मों के बच्चे पढ़ते हैं, तो अब आप धर्म क्या होता है, तो अभी मैं इसके बारे में डिटेल से बताने जा रही हो, I will introduce you to some of them हम इसके बारे में आपका इन सब का परिशे देंगे आप सको मैंने बताई दिया अब इसके बारे में सबसे पहले हम पढ़ेंगे हिंदू तो रमेश इश अब हिंदू, यह रमेश है यह हिंदू है जो हिंदू होते हैं, वेश हिंदू होते हैं वा इसपूजा करने जाते हैं जो बच्चा हिंदू होगा, कोई बी जा सकता कि यह node के जो इसे बीजा ना कोई से भी दरमघपका बच्चा मंदिर जा सकता है special Hindu लोगी temple में प्रे करने जाते हैं Hindu कहां पर जाते हैं? Temple ठीक है? तो Hindus worship in a temple the Ramayana and the Bhagavad Gita are the holy books of Hindu Hindu लोग temple में वर्षिप करते हैं और उनका holy book है Ramayana and Bhagavad Gita the temple have idols of gods and goddess temple में उनके idols होते हैं मूर्थियां होती हैं देवी देटों के temple में जो मंदिर होता है इसमें god and goddess की मूर्थियां होती है जो हम प्रे करने जाते हैं ठीक है? यह समझ में आगे होगा आज मैंने रमेश के बारे में बताया है यह हिंदू है यह रमेश है, यह हिंदू है और यह टेमपल में प्रे करने जाता है और इनका holy book है रामाइन एन भागवर गीता कला हम नेक्स्ट जोन के बारे में पढ़ेंगे बाई